हरे कृष्णा, आज मैं आपके साथ सूरत की फेमस अमीरी खमन यानी कि सूरती खमनी की रेसिपी शेयर करने वाला हूँ। और ये रेसिपी एकदम ऑथेंटिक है। मैंने कई रेसिपी ऐसी देखी है कि जिसमें खमन का चूरा करके फिर उस पर तड़का डाल के बनाया जाता है, पर वो सूरती खमनी की ऑथेंटिक रेसिपी नहीं है। आज मैं आपके साथ ऑथेंटिक सूरती खमनी की रेसिपी बताऊंगा और एकदम आसान तरीके से एक्सप्लेन करूंगा कि इसे कैसे हम घर पर बना पाएंगे। तो अभी के लिए रेसिपी की वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले यहाँ पे मैंने चने की दाल को, एक कप चने की दाल को पानी में धोकर करीबन आठ घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। आठ घंटे के बाद ये दाल एकदम फूल चुकी है। ये आप देख सकते हो, ये देखिए दाल फूल चुकी है और जो बाकी बचा हुआ पानी था वो भी इसमें से मैंने निकाल दिया है। तो अब इसको हमें एक मिक्सर जार में लेना है। तो यहाँ पे मैं दाल को पहले एक मिक्सर जार में डाल देता हूँ। पानी बिल्कुल भी उसमें नहीं डालना है, एकदम पानी पूरा निकाल के ही इसमें डालना है। तो यहाँ पे मैंने मिक्सर जार में डाल डाल दी और फिर इसमें हम करीबन चार से पाँच चम्मच जितना पानी डालते हैं। चने की दाल को यहाँ पे पीसने के लिए बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो अब मिक्सर का जार बंद करते हैं और इसे एकदम दरदरा पीस लेते हैं। तो ये देखिए, चने की दाल को मैंने दरदरा पीस लिया था और पीसते वक्त मैंने थोड़ा सा पानी डाला था। मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाता हूँ। ये देखिए, इस तरह का दरदरा होना चाहिए। तो अब आगे की प्रोसेस करते हैं। तो दाल पीस के तैयार है। इसमें हम आधा छोटी चम्मच जितना eno fruit salt डालते हैं और इसको एक्टिवेट करने के लिए इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालते हैं जिससे बबल फॉर्मेट हो। और फिर एक बार स्पेचुला की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब देख पा रहे हो, अब इसमें से एयर इनकॉर्पोरेट हो चुके हैं, हमारा मिश्रण एकदम लाइट हो चुका है। तो sev khamani बनाने के लिए मिक्सचर एकदम तैयार है। ये देखिए, फूला फूला हुआ मिश्रण एकदम तैयार है। अब इस मिक्सचर को हमें गैस पर पकाने के लिए रखना है। तो एक साइड दूसरी साइड गैस पर, गैस की फ्लेम के ऊपर यहाँ पे मैंने पाँच बड़े चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए पहले से रख दिया था। तेल गरम हो चुका है तो इसमें हम आधा छोटी चम्मच जितनी राई डालते हैं और इसको चटकने देते हैं। फिर उसमें आधा छोटी चम्मच जितनी हींग डालना है, आधा छोटी चम्मच जितनी हल्दी पाउडर डालना है और फिर हमने जो मिश्रण पीस के तैयार रखा है वो इसमें डाल देना है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। सारा मिश्रण है वो इसमें पहले डाल देते हैं और एक बार अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको आपका मिश्रण है वो नीचे इस तरह से थोड़ा सा चिपक जाए तो आपको पहले निकाल देना है। गैस की फ्लेम को थ्रू आउट कुकिंग प्रोसेस के दौरान हमें स्लो ही रखनी है। तो जो दाल नीचे चिपक रही है उसको पहले मैं निकाल देता हूँ।
अगर इसको हम हाई फ्लेम पर कुक करेंगे तो नीचे चिपकती ही जाएगी, तो हमें स्लो गैस की फ्लेम ही रखना है। तो ये देखिए मैंने सारी दाल जो नीचे चिपकी थी उसको मैंने निकाल दिया था। अब इसको हमें कुक करना है, तो इसके लिए पहले थोड़ा सा इसमें पानी डालते जाएंगे ताकि ये कुकिंग प्रोसेस के दौरान एकदम ड्राई ना हो जाए। तो अभी के लिए मैं इसमें पाँच चम्मच जितना, चार से पाँच चम्मच जितना पानी डाल देता हूँ। और पानी डालने के बाद इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देते हैं और इसे करीबन पाँच मिनट तक स्लो गैस की फ्लेम के ऊपर ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देना है। पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन निकाल के देखते हैं तो हमारी जो खमनी है वो ऑलमोस्ट कुक होके तैयार है। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसको ढककर कुक करने की नहीं ज़रूरत है, ऐसे ही अगर आप पाँच से छः मिनट तक कुक करेंगे तो वो तैयार हो जाएगी। और आपको फिर हाथ में लेके देखना है कि इसमें कितना सा कच्चापन है, उस हिसाब से आपको कुक करना है, पर गैस की फ्लेम स्लो रखनी है। और मैंने पाँच मिनट कुक कर दिया था और हमारी खमनी बनके एकदम तैयार है, बिल्कुल भी कच्ची नहीं रही है, अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अब इसमें बाकी मसाले डालते हैं। तो तिखास के लिए यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच जितनी अदरक और मिर्ची की पेस्ट बना के रखी थी, वो इसमें डालते हैं। फिर इसमें जाएगा स्वाद अनुसार जितना नमक। तिखास आप अपनी पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। फिर हम नमक डाल देते हैं। और अब इसमें डालना है तीन चम्मच जितनी चीनी। चीनी इसका मेन इंग्रेडिएंट है। और इसमें आधा नींबू का रस डाल देते हैं। और हाँ, मिठास की भी कोई क्वांटिटी नहीं है, मैंने यहाँ पे तीन चम्मच ली। अगर आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो थोड़ी सी बढ़ा दीजिए और कम मीठा चाहिए तो क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर दीजिए। सभी को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। गैस की फ्लेम को अब मैंने बंद कर दिया है। अच्छे से मिक्स करने के बाद ढककर इसको करीबन पाँच से सात मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। एकदम गर्म है तो जो चीनी है वो इसमें अपने आप मेल्ट हो जाएगी। सेव खमनी बन खमनी बन के एकदम तैयार है। अब इसको सर्व करते हैं। सेव अब डालना है। <laughs> तो खमनी बन के एकदम तैयार है, तो इसको मैं एक प्लेट में निकाल रहा हूँ। सर्विंग प्लेट में इसको पहले हम निकाल देते हैं। देखिए कितनी टेम्पटिंग लग रही है ना देखने में ही, बहुत ही बढ़िया हमारी खमनी तैयार हुई है। तो यहाँ पे सर्विंग प्लेट में मैंने खमनी निकाल दी है। अब इसके ऊपर गार्निशिंग करते हैं। तो सबसे पहले इसके ऊपर Nylon sev डालना है। Nylon sev डालने के बाद इसके ऊपर हम डालेंगे Dessicated coconut और लास्ट में इसके ऊपर जाएगा हरा धनिया। थोड़ा सा मैं हरा धनिया इसके ऊपर डाल देता हूँ।
तो सूरत की एकदम ऑथेंटिक अमीरी खमन यानी कि surati sev khamani की रेसिपी बनके एकदम तैयार है। ये देखिए कितनी बढ़िया बनी है। और हाँ, कोई इसकी प्रोसेस में कोई दिक्कत आए ऐसा कोई स्टेप्स ही नहीं है, सिर्फ आपको ये रेसिपी को पूरा फॉलो करना है और अपने घर पर ज़रूर से ज़रूर बनाना है। इसके अनुभव मेरे साथ comment section box में ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है। और अगर आपको कोई नई रेसिपी चाहिए वो मुझे comment section box में लिखना, मैं अगली बार ज़रूर से ज़रूर शेयर करूँगा। तो हैव अ बाइट। और हाँ, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हरे कृष्णा।